Hello friends, welcome to health tips by Dr Maneesh. पानी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है। हमारे शरीर को अच्छे ढंग से काम करने के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी की ज़रूरत होती है। हमारे शरीर के सभी ऑर्गन्स, चाहे वो दिमाग हो, दिल हो, फेफड़े हों, किडनी हो, आंतें हों या हमारी स्किन हो, सभी को पानी की बहुत ज़रूरत रहती है। लेकिन कई बार हम पर्याप्त मात्रा से ज़्यादा पानी पीते हैं, इसकी वजह से भी हमारे शरीर में कई तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। इस कंडीशन को हम Overhydration या Water Intoxication बोलते हैं। ज़्यादातर लोग डिहाइड्रेशन के लिए सचेत रहते हैं। वो बार-बार पानी पीते हैं, ज़्यादा मात्रा में पानी पीते हैं और कई बार इससे उनमें Overhydration की शिकायत हो जाती है। Overhydration के जो सिम्टम्स होते हैं, कई बार ये डिहाइड्रेशन के सिम्टम्स के जैसे ही होते हैं। पेशेंट्स इनमें फ़र्क नहीं कर पाते और वो ज़्यादा मात्रा में पानी पीना शुरू कर देते हैं और इससे उनकी कंडीशन भी बिगड़ सकती है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये Overhydration क्या होती है, इसके क्या लक्षण होते हैं, हम कब बोल सकते हैं कि हम पर्याप्त मात्रा से ज़्यादा पानी पी रहे हैं और हमें इससे कैसे अपना बचाव करना है। फ्रेंड्स, जब हम ज़्यादा मात्रा में पानी पीते हैं, ये पानी हमारे ब्लड में पहुंचता है और हमारे शरीर में सोडियम या दूसरे इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी हो जाती है। इसकी वजह से हम वीकनेस फील कर सकते हैं, हम कंफ्यूजन फील कर सकते हैं या हम सुस्ती फील कर सकते हैं। कई बार पेशेंट्स इन सिम्टम्स को इग्नोर करते हैं और ज़्यादा मात्रा में पानी पीते रहते हैं, जिससे कि उनकी ये कंडीशन ज़्यादा ख़राब हो सकती है, उन्हें दौरे पड़ सकते हैं या वो कोमा में भी जा सकते हैं। जब हम ज़्यादा मात्रा में पानी पीते हैं तो हमारे ब्लड में सोडियम की कमी की वजह से हमारे शरीर के जो सेल्स होते हैं इनमें स्वेलिंग आना शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से कई तरह के सिम्टम्स आना शुरू हो जाते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि एक हेल्दी इंसान को एक दिन में कितना पानी पीना चाहिए। एक हेल्दी आदमी के लिए एक दिन में साढ़े तीन लीटर पानी पर्याप्त होता है और एक हेल्दी औरत को एक दिन में ढाई लीटर पानी पर्याप्त होता है। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें कि ये ज़्यादा मात्रा में पानी पी सकते हैं, जैसे कि बुखार की कंडीशन में, अगर आप ज़्यादा गर्मी में काम कर रहे हैं या आप ज़्यादा एक्सर्शन कर रहे हैं, आपकी ज़्यादा ट्रैवलिंग है, तो इस कंडीशन में आप ज़्यादा पानी भी पी सकते हैं। हम कब कहेंगे कि आप पर्याप्त मात्रा से ज़्यादा पानी पी रहे हैं? अगर आप प्यासे नहीं हैं और फिर भी बार-बार पानी पी रहे हैं तो आप में Overhydration होने के चांसेस ज़्यादा हैं। जब भी कोई इंसान पेशाब करता है तो उसका रंग नॉर्मली हल्का पीला होना चाहिए।
लेकिन अगर आपके पेशाब का रंग बिल्कुल पानी की तरह है, ये बिल्कुल क्लियर है, तो ये एक साइन है कि आप पर्याप्त मात्रा से ज़्यादा पानी पी रहे हैं। अगर आप दिन में बार बार पेशाब के लिए जा रहे हैं, आपको दिन में 10 बार से ज़्यादा पेशाब करना पड़ रहा है या आपको रात को एक या दो बार से ज़्यादा बार पेशाब करने के लिए उठना पड़ रहा है और आपको दूसरी बीमारियां नहीं हैं, तो इसका मतलब है कि आप पर्याप्त मात्रा से ज़्यादा पानी पी रहे हैं। ये Overhydration के क्या साइन होते हैं, कैसे पता चलेगा कि आपको Overhydration हो रही है? जो ज़्यादा पानी पीने के अर्ली साइंस होते हैं उनमें पेशेंट्स को उल्टी का दिल कर सकता है, सुस्ती हो सकती है और थकान हो सकती है। जैसे जैसे हमारे शरीर में पानी की मात्रा बढ़ती है, पेशेंट को पूरा दिन सिर में दर्द हो सकती है। जब आप ज़्यादा मात्रा में पानी पीते हैं तो आपके शरीर में सोडियम की कमी होना शुरू हो जाती है। इसकी वजह से आपके दिमाग के सेल्स में सोजिश आ सकती है और आप पूरा दिन सिर दर्द महसूस कर सकते हैं या सिर भारी महसूस कर सकते हैं। ज़्यादा पानी पीने से आपकी आंतों में स्वेलिंग आ सकती है, आपके पेट में स्वेलिंग आ सकती है। इसकी वजह से आपको उल्टियाँ हो सकती हैं या बार-बार दस्त भी आ सकते हैं। आपके हाथों में, लिप्स पे, आंखों के नीचे और पैरों में स्वेलिंग भी हो सकती है। आप वीकनेस फील कर सकते हैं, आपके मसल्स में स्पाज्म आ सकता है, क्रैम्प्स हो सकता है, जिसे कि आप नसों का चढ़ना बोलते हैं। ये सारे सिम्टम्स भी Overhydration के हैं। आपको कन्फ्यूज़न हो सकती है, डिसओरिएंटेशन हो सकती है, सुस्ती हो सकती है, चलने में दिक्कत हो सकती है, चलते दौरान आपको धक्के लग सकते हैं। ये सारे सिम्टम्स भी बताते हैं कि आपके शरीर में ज़्यादा पानी है और आपको Overhydration हो गई है। सीवियर केसेस में पेशेंट्स को दौरे पड़ सकते हैं, वो बेहोश हो सकता है, वो कोमा में जा सकता है या उसकी डेथ भी हो सकती है। अगर आपके शरीर में Overhydration के सिम्टम्स आ रहे हैं तो आपको इसमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले आप अपने फ्लूइड की इंटेक को कम कर दें। आप पर्याप्त मात्रा में ही पानी का सेवन करें। आप डॉक्टर से मिलके कुछ मेडिसिन्स ले सकते हैं जिन्हें कि हम डाययूरेटिक्स बोलते हैं। ये आपके शरीर से ज़्यादा पानी को पेशाब के रास्ते बाहर निकाल देती हैं। अगर आपके शरीर में कुछ ऐसी बीमारियां हैं जिसकी वजह से शरीर में पानी इकट्ठा हो सकता है, जैसे कि किडनी की बीमारी, हार्ट की बीमारी, या आप ऐसी कुछ मेडिसिन्स ले रहे हैं जिसकी वजह से शरीर में पानी इकट्ठा हो सकता है, जैसे कि स्टेरॉइड्स की मेडिसिन्स, हार्मोनल मेडिसिन्स, तो ऐसी मेडिसिन्स को डॉक्टर से मिलके चेंज कराएं और अपनी ऐसी बीमारियों के लिए ट्रीटमेंट लें। अगर आपके शरीर में नमक की कमी हो गई है तो आप एक्स्ट्रा नमक भी ले सकते हैं।
अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको पानी नॉर्मली कैसे पीना चाहिए। फ्रेंड्स, सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि पानी में कोई भी न्यूट्रिशन नहीं होता, तो ज़्यादा मात्रा में पानी पीने से आपको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। जब आप सुबह उठते हैं तो उठकर आप एक या दो ग्लास पानी पी सकते हैं। उसके बाद जब भी आपको प्यास लगे आप एक से दो ग्लास पानी पिएं। जितने पानी की ज़रूरत आपके शरीर को है ये आपके शरीर में रहेगा और एक्सेस पानी यूरिन के रास्ते बाहर आ जाएगा। आप प्यास लगने पे ही पानी पिएं, बिना प्यास के आप पानी ना पिएं या पानी को बार-बार सिप्स के रूप में ना पिएं। डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए खाने से आधा घंटा पहले आप एक गिलास पानी पिएं। खाने के दौरान या एकदम खाना खाने के बाद पानी ना पिएं। खाने के कम से कम आधे या एक घंटे के बाद ही पानी पिएं ताकि खाने में जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपके शरीर में एब्जॉर्ब हो जाएं। तो फ्रेंड्स, ये Overhydration के बारे में कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन थी। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को आप लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। Thank you very much.